भारत में उगाई जाने वाली तिलहनी फसलों में सरसो, राई का मुंगफली के बाद दूसरा स्थान है। कुल तिलहन उत्पादन में 22.9 प्रतिशत तथा क्षेतरफल में 24.7 प्रतिशत हिस्सा राई सरसों के अंतरगत आता है। भारत में राई सर्सों के अंतरगत तोरिया, भूरी सर्सों, तारामिरा, करन राई तथा काली सर्सों का उतपादन किया जाता है। परंतु राई सर्सों वर्ग की फसलों की कुल क्शेत्रफल का 85 से 90 प्रतिशत हस्या भूरी सर्सों के अंतरगत आता है। वर्ष दो शूने शूने आठ शूने नौ में कुल नौ तिलहनी फसलों का शेतर 27.5 मिलियन था जिससे उतपादन 27.7 दो मिलियन टन प्राप्त हुआ जबकि 2020 तक देश की तेल की आवशकता है तू कुल 66.6 मिलियन टन तिलहन की आवशकता होगी। 36.6 में दो शूने शूने एक शूने दो में राई सर्सों का रखबा एक लाग था जो कमशा बढ़कर 2009 से 10 में 1.6 लाग हो गया जबकि उतपादता इस दोरान 625 से 525 किलो गाम प्रती है। ही रहा जो देश के अने राजों गुजरात 1635, हरियाना तथा पंजाब 1189 के तुन्ना में लगभग आधा है। इसके तेल में औश्टिय गुन भी विद्यमान होते है। सर्सों की खली भी भूमी के लिए लाबदायक है। क्षेतर फल मात्र 2910 हेक्टेयर है। जो कुल रभी क्षेतर अच्छादन का मात्र 3 प्रतिशत है। आथ तिलहनी फसलों का शेतर एवन अधिक्तम लाभप्रद उतपादन प्राप्त करने के लिए अधुनिक ख्रिशी। तक्नीकों की पूर्ण जानकारी होना आवशक है। खेत का चैन, सर्सों की खेती उत्तम जलनिकास एवन उत्तम भूमी प्रबंध के साथ सभी प्रकार की भूमी में की जा सकती है। सिंचित अवस्था में दोरसा एवन बालूी दोमट भूमी का चुनाव करें असिंचित अवस्था में भरी कनहार जैसे काली भारी भूमी जिसमें नमी अधिक मात्रा में संचित रहती है, अधिक उप्यूक्त होती है। बोने का समय सरसों रभी की मुखे फसल है वह इसके लिए शुष्क एवन ठंडी जलवायू की आवशकता होती है। असिंचित अवस्था में भुवाय 30 अक्टूबर से मदे नवंबर तक पूरी कर लेना चाहिए। देर से भुवाय करने पर कीट वरोगों के परकोप की संभावना बर जाती है। असिंचित अवस्था में यह आवशक है कि धान काटने के तुरंद बाद खेट की तयारी कर सरसों की बोनी कर दें अत्वा नियूंतम जुताई कर बुवाय करें ताकि नमी की समुचित उप्योग हो सके। भूमी की तैयारी बीज बुवाय के पूर्व भूमी की तैयारी के लिए दो तीन बार अच्छी गहरी जुताई करें वा खेत को खरपतवा रहित कर मिटटी को भुरभुरी बना लेना चाहिए ताकि भूमी में नमी भी अधिक समय तक संचित रहे वा बीजों का अकुरण भी ठीक प्रकार से हो सके बीज की मात्रा व बीज उपचार बुवाई करने है तू शुद्ध फसल के लिए एक डॉट पांच दो की ग्राडॉट एकर तथा मिशृत फसल के लिए 400 ग्राम बीज एकर की दर से उप्योग करना चाहिए बीज को बुवाई के पूर्व बावि उप्यूक्त कही जा सकती है हालांकि क्षारिय भूमी में सरसों की सही किस्म के चुनाव से अच्छी पैदावार ली जा सकती है जहां जमीन क्षारिय हो वहां प्रती तीसरे वर्ष जिपसम 50 क्विंटल प्रती हेक्टेर की दर से प्रियोग करना चाहिए जिपसम को मई या जून में जमीन में मिला देना चाहिए सिंचित शेत्र में पहली जुताई मिट्टी पलटने वाले हल से कर तीन-चार जुताईयां हैरो से करके पाटा लगाएं ताकि खेत में भेले न बन सके असिंचित या बारानी दशा में प्रतेक वर्षा के बाद हैरो से जुताई कर नमी संरक्षित करें तथा प्रतेक जुताई के बाद पाटा अवशे लगाई ताकि भूमी में नमी बनी रहे। बुआई का समय बुआई का समय विभिन स्थानों पर तापमान, मांसून की स्थिती या समाप्ती तिती एवंपूर्व में खेत में खड़ी फसल, फसल चक्र के अनुसार भिन हो सकता है। बुआई का उचित समय किस्म के अनुसार सितंबर मधे से लेकर अक्टूबर अंद तक का होता है। सरसों में अंकुरण अच्छा हो इसके लिए बुआई के समय दिन का अधिक्तम तापमान 33 डिग्री सेल्सियस से जादा नहीं होना चाहिए। सरसों की बुआई नवंबर में करनी हो तो देरी से बुआई के लिए उपयुक्त किसमों का उपयोग करने से तुन आत्मक रूप से अधिक पेदावार प्राप्त की जा सकती है। सर्सों का बीच छोटा होता है से अधिक गहराई पर नबोए सर्सों का बीच छोटा होने के कारं बीच की मात्रा लगभग डस गुना लकड़ी का बुरादा या बारीक मुरमुरी मिटटी या रेत के साथ मिला कर बुवाई करें खाद एवं उर्वरक भरपूर उत्पादन के लिए चार से पांच टन गोबर खाद प्रती एकर डालना चाहिएं असिंचित खेत में नत्रजन बारह की ग्रा डॉट, फास्फोरस आठ की ग्रा वपोटाश छे की ग्रा प्रती एकर की दर से देना चाहिए सिंचित अवस्था में नत्रजन 24 से 32 की ग्रा डॉट, फास्फोरस सोलह की ग्रा एवं पोटाश बारह की ग्रा प्रती एकर की दर से डालना चाहिए नत्रजन की आधी मात्रा बुवाई के समय तथा शेश मात्रा बुवाई के 30 से 35 दिन बाद पहली सिंचाई के समय देना चाहिए निंदाई गुराई, बुवाई के 30 से 35 दिन के अंदर निंदाई गुराई कतारों के बीच हेंड हो जला कर करें सिंचित अवस्था में खर्पतवारों का प्रकोप अधिक होता है जिनका नियंतरन करने के लिए खर्पतनाशी दवाओं का प्रियोग करना चाहिए विश्व में तिलहन वाली प्रमुख फसले मुंगफली, सरसों, सोयाबीन एवन सूरज मुखी है अमेरिका, ब्राजील, अर्जेंटीना, चीन वा भारत प्रमुख तिलहन उतपादक देश है भारत में तिलहनी फसलों के रूप में मुखे रूप से मुंगफली, सोयाबीन, सरसों, सूरज मुखी, कुसुम, अरंडी, तिल एवन अलसी उगाई जाती है सरसों उतपादन एवन क्शित्रफल की दृष्टी से विश्व में चीन एवन कनाड़ा के बाद भारत का तीसरा स्थान है भारत में सरसों प्रमुख रूप से राजस्थान, मध्य प्रदेश, हरियाना और उत्तर प्रदेश में उगाई जाती है खादे तेलों के आयात हेतु भारत सरकार को बहुत बड़ी मात्रा में विदेशी मुद्रा खर्च करनी पड़ती है आथ खादे तेलों पर आयात की निर्भरता कम करने के लिए तिलहनी फसलों का उतपादन बढ़ाने पर अधिक जोर दिया जा रहा है सरसों की फसल किसानों में बहुत ही लोकप्रिय है क्योंकि यह फसल कम सिंचाई एवन लागत में दूसरी एने फसलों की अपेक्षा अधिक लाब प्रदान करती है सरसों के तेल में न्यूंतम संत्रिप्ट वसा अमल तथा लिनोलेनिक एवन लिनोलिक अमल की मौझूदगी इसके लाबकारी गुनों को प्रदर्शित करती है परंतु इसके तेल में इरूसिक अमल की अधिक मात्रा 35-50 प्रतिशत अंतराष्ट्रिय मानकों के अनुरूप नहीं है